स्वागत है आपका हमारे चैनल Pharma lectures में। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज़ आज के इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं, अगर आप न्यू medical store ओपन करने जा रहे हो तो अपने medical store के अंदर वो कौन कौन से medicine हैं जिन्हें रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ए से लेकर जेड नेम के बीच में जितने भी medicine आती है सभी को मैं कवर कर रहा हूँ। तो मैं ये सीरीज़ लेके आया हूँ जिसके अंदर ऑलरेडी मैंने तीन वीडियो अपलोड कर रखा है, जिसमें पार्ट वन के अंदर मैंने ए नेम से सभी medicine को कवर किया था इस वीडियो के अंदर, सेकंड वाले पार्ट में बी नेम से सभी medicine को कवर किया है और पार्ट थ्री के अंदर सी नेम से सभी medicine को कवर किया है। अगर ये देखना हो तो इस वीडियो के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जाके देख लोगे। और ये जो है पार्ट फोर है जिसमें डी नेम से सभी medicine को कवर किया है जो आपको अपने medical store में रखना है। तो जो लोग नए आए हैं उनके लिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि अपने medical store में कुछ इस तरीके से सेल्स बना करके और बॉक्सेस रख करके और नेमिंग कर देना है ए बी सी डी इसी तरीके से जेड तक। तो आते हैं, देखते हैं डी कैटेगरी में आखिर वो कौन कौन सी medicine है। तो फर्स्ट आता है डेरीफाइलिन। डेरीफाइलिन के अंदर आपको सॉल्ट जो देखने को मिलेगा ईटोफाइलिन और थियोफाइलिन। जो मेनली दवाई का काम करते हैं वो ये ईटोफाइलिन और थियोफाइलिन जो मेनली हमारे बॉडी के अंदर जाके ये काम दिखाते हैं। और डेरीफाइलिन जो कि एक ब्रांड नेम है जिससे आप खरीदते हैं, परचेज करते हैं। तो ये जो दोनों ही जो आप देख रहे हो ना, इथोफाइलिन या थियोफाइलिन, ये एक ब्रोंकोडायलेटर्स हैं, यानी जो ये हमारे ब्रोंकियल मसल्स होते हैं ना, ये कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाते हैं तो इनको बढ़ाने का काम करते हैं। अगर ये कंस्ट्रिक्ट हो जाएंगे तो जो हम सांस लेते हैं ना वो क्लियरली सांस नहीं ले पाएंगे। आपने देखा होगा कि अस्थमा पेशेंट्स जो होते हैं उनको ब्रोंकोडायलेटर्स दिया जाता है इसी वजह से, क्योंकि उनको सांस लेने की दिक्कत आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि जो उनके ब्रोंकियल मसल्स हैं कुछ इस तरीके का एक नॉर्मल आदमी का होता है, बट अस्थमा वाले पेशेंट का या क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ वाले पेशेंट्स का कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो, उनका जो ब्रोंकियल मसल है वो कंस्ट्रिक्ट हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो चुका है, तो इसी को ओपन करने के लिए इन दवाई को दिया जाता है। आते हैं सेकंड जो कि है डेफकोट सिक्स। इसके अंदर डेफ्लाजाकोट देखने को मिलेगा जो कि एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड यानी स्टेरॉइड क्लास की दवाई है, जो कि आर्थराइटिस, अस्थमा, एंकिलोसिंग स्पॉन्डिलाइटिस या फिर आईबीडी, इन्फ्लामेटरी बॉवेल डिजीज या अल्सरेटिव कोलाइटिस इनमें दिया जाता है। नेक्स्ट बात करें वो है डेपिन फाइव और इसके अंदर जो सॉल्ट देखने को मिलेगा जो मेन काम करता है निफेडिपिन, और निफेडिपिन एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है। तो मैंने आपको पहले भी बता रखा है, जहां भी डिपिन आ जाए लास्ट में आप समझ जाओ वो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स हैं, और सभी के सभी हाइपरटेंशन, एंजाइना और साथ ही अरिदमिया यानी इरेगुलर हार्ट बीट में भी काम करते हैं। तो हाई ब्लड प्रेशर हुआ है उस पेशेंट को ये देते हैं, और आपको बता दिया एंजाइना अरिदमिया में भी। और नेक्स्ट हम बात करें वो है डेकडेन, जिसके अंदर डेक्सामेथासोन देखने को मिलेगा। डेक्सामेथासोन आपने देखा ही होगा, अलग अलग ब्रांड नेम से ये मिल जाता है, और ये एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है जो कि मेनली आपने देखा होगा दाग जो एक्जेमा सोरियासिस हम बोलते हैं, तो एक तरीके का ये ऑटो इम्यून जो होते हैं ये प्रॉब्लम हुए रहते हैं ऑटो इम्यून के वजह से, जो कि सोरियासिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एक्जिमा या डर्मेटाइटिस, इन सब में दिया जाता है। मेनली इस तरीके के निशान बन जाते हैं बॉडी पे, हाथ, पैर, पीठ, तो उसको ठीक करता है। और ये बरसात के मौसम में ज़्यादा होता है वो चीज़ें। डेफरेंट टेन के बारे में बात कर लेते हैं तो इसके अंदर आपको दो सॉल्ट देखने को मिलेगा, इसीटालोप्राम और क्लोनाजेपाम। अब यहाँ पर जो आप देख रहे हो ना, ये दो दवाई है, तो दो इसके अंदर जो ये कैटेगरी किस कैटेगरी में आते हैं, तो S S R I selective serotonin reuptake inhibitors, और जो दूसरा क्लोनाजेपाम वो एक बेंजोडाइजेपिन है। मेनली एंजाइटी डिसऑर्डर जो होता है, जो हम डिसाइड नहीं कर पाते हैं, हमें एंजाइटी, हमें टेंशन, हमें चिंता रहता है, उसको ठीक करने के लिए इस दवाई को दिया जाता है। जो बोलते हैं ना घबराहट हो रहा है, टेंशन हो रहा है, तो उस टाइम पे। नेक्स्ट बात करें तो डेपलेट ए सेवेंटी फाइव और अलग अलग एम जी में आता है, तो मेनली सिर्फ यहाँ पे एक ही यहाँ पे मेंशन किया है बिकॉज और भी आ, लंबा वीडियो बन जाता है इस वजह से। तो इसके अंदर जो सॉल्ट देखने को मिलेगा क्लोपिडोग्रेल, जो कि एक एंटीप्लेटलेट, और एस्पिरिन जो आप देख रहे हो ये एक N S A I D है, यानी non steroidal anti inflammatory drugs. तो ये मेनली काम क्या करते हैं, तो एंटीप्लेटलेट है तो यानी ब्लड थिनर की तरह एक तरीके से ये काम कर रहे हैं, और नसेट्स हैं तो आपको पता ही है नॉन स्टेरॉइडल एंटी इंफ्लेमेटरी में मतलब क्या कर, काम करते हैं ये लोग, आ, एक तरीके से पेन किलर टाइप के काम करने लग जाते हैं। तो मेनली जो खून है उसको पतला करेंगे तभी तो जो हार्ट अटैक है और स्ट्रोक है उससे बचा जा सकता है। अगर खून जो है वो गाढ़ा होगा तो क्या होगा, दिक्कत होगा ना आ, पहुंचने में, बॉडी सर हार्ट तक पहुंचेगा नहीं वो जो ब्लड है वो, अगर क्लॉट जमा हो जाते हैं हमारे जो ये नसें हैं इसमें से हार्ट तक ब्लड आ रहा है तो वो क्लॉट की वजह से पहुंच नहीं पाता है, इसी वजह से ये एंटीप्लेटलेट की तरह काम करेगा कि उस क्लॉट को हटाएगा ताकि खून पहुंचे हार्ट तक। तो इस तरीके से हार्ट अटैक और स्ट्रोक से प्रिवेंट करने के लिए उसके ट्रीटमेंट के लिए ये ड्रग दिया जाता है। नेक्स्ट बात करें वो है डोलो 650, और इसका तो आपने सुना भी होगा और आपने खुद खाया भी होगा। और कम से ज़्यादा फीवर यानी माइल्ड टू मॉडरेट या हाई हायर फीवर तक के लिए इसको दिया जाता है। पूरा बॉडी में पेन हो रहा हो, इन्फ्लामेशन हो रखा हो तो उसको ठीक करता है। डोलोकाइंड जिसके अंदर एसिक्लोफेनाक दे, देखने को मिल जाता है, और ये भी एक और N S A I D drug है, नॉन स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लामेटरी, मतलब इसमें स्टेरॉइड नहीं होते और यह पेन किलर फीवर यानी एनाल्जेसिक एंटीबायोटिक एक्शन शो करते हैं। नेक्स्ट बात करें तो डोलोविन, एक डोलोविन आता है, डोलोविन प्लस, डोलोविन एमआर, अलग अलग डोलोविन आपको देखने को मिल जाएंगे। नॉर्मल जो डोलोविन है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एसिक्लोफेनाक देखने को मिलेगा, और ये एक कॉम्पोजिशन है तो इसमें क्लोराक्सोन और पैरासीटामोल भी देखने को मिलेगा, जो कि एक एन एस ए I D और मसल रिलैक्सेंट है। मेनली जो मोच आ जाती है, पैर वैर मुड़ जाता है, उस टाइम पे ये दिया जाता है। मेनली यहाँ पे देख सकते हो स्पाज्म, क्रैम्प्स और इंजरी। इंजरी के टाइम पे क्रैम्प्स यानी ज़्यादा आप चल लेते हो तो ये वाला पोर्शन देखते हो हार्ड हो जाता है, टाइट हो जाता है स्पाज्म की वजह से, क्रैम्प्स की वजह से, तो इस टाइम पे ये दिया जाता है।
नेक्स्ट बात करते हैं डॉक्सीनेट। डॉक्सीनेट के अंदर आपको दो medicine देखने को मिलेगा, डॉक्सिलामिन सक्सीनेट और पायरिडॉक्सिन। डॉक्सिलामिन सक्सीनेट जो कि एक एच वन एंटीहिस्टामिनिक ड्रग होता है और पायरिडॉक्सिन जो कि एक विटामिन बी सिक्स होता है, जिसको हम अदर नेम से बी सिक्स और पायरिडॉक्सिन दोनों ही बोलते हैं। तो मेनली जो इंसोमनिया प्रॉब्लम होता है स्लीपलेसनेस का, कि मतलब नींद ना आना, उसको ट्रीटमेंट के लिए इस मेडिकेशन को चलाया जाता है, डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं पेशेंट्स को। नेक्स्ट बात करें डाइजेन। डाइजेन आपको पता है ये एक एंटाएसिड्स है, तो एंटाएसिड जो कि एसिडिटी को ठीक करते हैं। नेक्स्ट बात करें तो डिल्जम थर्टी अलग अलग क्वांटिटी में देखने को मिलेगा। सॉल्ट इसके अंदर जो काम करता है वो है डिल्टियाजम, एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है। और मैंने आपको बता दिया कि जितने भी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स होते हैं सभी के सभी हाइपरटेंशन, एंजाइना और एरिथमिया में काम करेंगे। नेक्स्ट बात करें तो डियाविट, डियाविट प्लस, अब ये जो है ना इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा alpha lipoic acid, methyl cobalamin, antioxidant और मल्टी मिनरल, मतलब एक तरीके का न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट जिसके अंदर विटामिन मिनरल्स दोनों चीज़ें मिल जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स मिक्स हो जाते हैं, तो उनको हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट करते हैं, मतलब हमारे ओवरऑल बॉडी के हेल्थ को ठीक करने का काम करते हैं। अल्फा लिपोलिक एसिड ये भी एक एंटीऑक्सीडेंट है, तो ये है। और मिथाइल कोबालामिन एंटीऑक्सीडेंट का काम क्या होता है, हमारे स्किन को हेल्दी रखें, आप आपके पूरी बॉडी को हेल्दी रखेगा। और मिथाइल कोबालामिन जो कि हमारे नर्वस सिस्टम, ब्रेन के लिए इंपॉर्टेंट होता है, मतलब नर्व डैमेज को रिपेयर करता है। और मिनरल्स है तो मिनरल्स आपको पता ही है, आ, हमारे दांतों के लिए, हमारे बोन्स के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, तो ओवरऑल ये काम करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं डिवा 500, जिसके अंदर डिवाल प्रोक्स देखने को मिलेगा, जो कि एक एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है, यानी मिर्गी जो आ जाता है एपिलेप्सी, उसको ठीक करता है। नेक्स्ट बात करते हैं डोने फाइव, जिसके अंदर डोनेपेजिल और ये एक कोलिनेस्ट्रेस इनहिबिटर्स है जो कि अल्जाइमर डिजीज में दिया जाता है, मतलब पेशेंट का याददाश्त जो होता है वो कमज़ोर हो जाता है, तो उस टाइम पे इस ड्रग को डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। ड्रोटिन एम, ड्रोटिन एम के अंदर दो सॉल्ट देखने को मिलेगा, ड्रोटावेरिन और मेफेनामिक, और ये हैवी पेन किलर होता है, स्टमक में बहुत तेज पेन हो रहा हो उस टाइम पे इसको दिया जाता है। एंटी स्पास्मोडिक जो है वो ड्रोटावेरिन का क्लास है और मेफेनामिक एसिड ये एक N S A I D drug है, तो दोनों को दिया जाता है। और ये हैवी पेन के लिए मेनली दिया जाता है, चाहे आपके यूरिनरी ट्रैक्ट में हो रहा हो पेन या इंटेस्टाइन में हो रहा हो, या फिर एक बोलते हैं ना कि सर्जरी कल पेन जो होता है उस टाइम पे भी दिया जाता है, स्टमक से रिलेटेड जो सर्जरीज हुई है। नेक्स्ट बात करते हो ड्रॉक्सिल 500, जिसके अंदर सीफा ड्रॉक्सिल देखने को मिल जाएगा, एंटीबायोटिक है जो कि skin and soft tissue infection, mainly जो बैक्टीरिया ग्रो हुए हैं जिसकी वजह से इन्फेक्शन फैल रहा है उस बैक्टीरिया को किल करो ताकि इन्फेक्शन ना फैले। Respiratory tract infection, urinary tract infection और टॉन्सिल्स में इन्फ्लामेशन हो चुका है यानी टॉन्सिलाइटिस। और ड्रोटिकाइंड एम, इसके अंदर भी वही सॉल्ट है जो मैंने अभी आपको बताया था, drotaverine, mefenamic acid, again heavy pain killer है, स्टमक पेन किलर एक तरीके से।
डी राइस टू थाउजेंड मतलब अब यहाँ पे जो आप देखने को मिलेगा ना सॉल्ट, वो है विटामिन डी थ्री। अब इस विटामिन डी थ्री को ना हम लोग कॉल कैल्सिफेरॉल भी बोलते हैं। तो अब आपको समझ आ गया होगा ये विटामिन डी थ्री को ही हम लोग कॉल कैल्सिफेरॉल देखने को मिलेंगे। मेनली हमारे बोन्स की रिक्वायरमेंट होती है कि विटामिन डी थ्री हमें चाहिए ही होता है। अगर विटामिन डी थ्री की कमी हो तो कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं होगा और आपके बोन्स स्ट्रांग नहीं होंगे। तो विटामिन डी थ्री का मेन जो रोल होता है कि बॉडी के अंदर जो कमी है उसको फुलफिल करे, जिससे कैल्शियम अच्छे से एब्जॉर्ब हो, हमारे ब्रोन बोन्स जो हड्डियां हैं उनका हेल्थ जो है और अच्छा रहे, कैल्शियम वहाँ पे पहुँच पाए। डी गेन का भी वही काम है, कॉल कैल्सिफेरॉल देखने को मिलेगा, सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल है, तो ये भी जो है वो कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करेंगे और सपोर्ट करेंगे हमारे बोन के हेल्थ को। डाइक्लोमोल जो कि डाइक्लोफेनक और पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन, दोनों ही एक एन एस ए I D है, यानी पेन किलर डाइक्लोफेनक हो गया और पैरासीटामोल एक एंटीपायरेटिक ड्रग, यानी बुखार है, दर्द है, बॉडी में किसी भी भाग में या जॉइंट पेन है, सबको ठीक करेगा, दांत से लेके कमर से पीठ सब। डुफास्टन पे आते हैं, इसके अंदर डाईहाइड्रोजेस्ट्रॉन जो कि एक सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रॉन है और हेवी पेन, मेंस्ट्रुअल पेन जो हो रहा है उस टाइम पे vaginal bleeding, hormone replacement therapy, इस टाइम पे डुफास्टन का यूज़ किया जाता है। डल्कोफ्लेक्स जिसके अंदर आपको बिसाकोडिल देखने को मिलेगा और ये कि स्टूमुलेट स्टिमुलेंट लैक्सेटिव होता है। अब लैक्सेटिव से आपको समझ आ जाना चाहिए कि आपको जो कॉन्स्टिपेशन है ना उसको ठीक कर रहा है। किस तरीके से स्टिमुलेंट लैक्सेटिव काम करेंगे, तो जो आपका बाउल है, जो स्टूल है आ, पेट में, उसको मूवमेंट करवा देंगे। जो आपके इंटेस्टाइन में स्टूल है, वॉशरूम क्लियर करवाने के लिए एक तरीके से मूवमेंट करवा देंगे ताकि आगे बढ़ जाए और आपका जो है इजीली जो है वो निकल जाए, आप क्लियर वॉशरूम कर पाओ। तो इस तरीके से ये काम करता है डल्कोफ्लेक्स। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार जरूर प्लेलिस्ट जाके विजिट करें जहाँ पे मैंने टोटल फोर पार्ट्स बना दिए हैं और जल्दी ही आपको नेक्स्ट पार्ट मिल जाएगा।